जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चनल में आपका एक बर फिर से बहुत स्वागत है, आपका बहुत आभार है और आपका धन्यवाद, प्यार, सपोर्ट करने के लिए आप अगर आज यह जान पाएं कि आपके घर में कोन काला जादू लेकर आ रहा है, कोन लेकर अगर आपको यह नालेज हो जाए, यह बात आपको पता लग जाए, तो शायद मुझे लगता है कि आपकी कहीं सारी परिशानिया आज अभी ही खत्म हो जाएगी तो विडियो काला जादू अपसगूल कोन लेकर हमारे घर में सक्स लेकर आ रहा है उसे हम कैसे पहचाने क्या है क्या है क्या नहीं है हम चाहें चीजों को मानते है या नहीं मानते है जो भी आपका observation हो लेकिन इस तुडियो को पूरा देखने के बाद आपको आज एक सही जानकरी ज़रूर मिल जाएगी कि कोन हमारे घर में काला जादू लेकर आ रहा है उस निवेदर यह है कि आप इस वीडियो को अन्त तक पूरा देखे लाकि आपको सही जानकर मिल पाए उस सब्सक्राइब करना चाहता हूँ कि अपने मिल लेकर मुझसे बात आप कर सकते हैं उसका फीस है शुर्क रागोड़ सबसे पहली बात कि काला जादू है या नहीं पहला प्रश्नी तो यहां से शुरू होता है कि काला जादू को नेक दिले क्या रहा है मेन और मेन बात होता है कि आपके घर में वो लोग जो आपको ये आइडेंटिफाई करते हैं कि आपको किसी में कुछ कर दिया है ये एक पूरा माइंड गेम एक साइकलोजी है जो हमें ये खुद के दिमा को समझा देते हैं वो लोग कि हमें किसी में कुछ कर दिया है और हमारा जो माइन्ड है, जो हमारा मनुविग्ज्यान है, उसी तरह से कार्व करता है, दोस्तों, हम एसमें पहले हमा महारी तरह को कहा थे, यह आछिञा को अछ फिल of a कि細man है, यह सीधा से एक माइन्ड गें में एक सच दिमाग को, एक पोजिटिव को पूर्ण तर नेगेटिव करने का बस सिर्फ एक बात कि आप पर किसी ने कुछ कर दिया दिए परिशानी हर एक के जीवन में होती चाहे मैंना जीवन हो आपका जीवन उस दुनिया में चाहे कोई भी सक्स उसकी निजी परिशानी हमेशा उसके साथ वह जब तक जीवी थे अब तक उसके साथ सवाइब करेगी और वह एक पोजिटिव उसके लिए जरूरी है क्योंकि वह जैसे घोजन जरूरी है वैसे ही यह चीज़े हमें जीवन में आगे हमेशा हमारा उत्सा बढ़ाएं बढ़ाएं रखने के लिए सब चीज़े चलती रहती है अप एंडाउन लेकिन इस डाउन फोल में कोई व्यक्ति हमें यह इडेंटिफाई कर देता है कि आपको किसी ने कुछ कर दिया तो आप बहुत जादा नेगेटिव वें में चले जाते हैं और खुद को वैसा ही आप खुद वैसा रियक्ट करते हैं ना चाहते हुए में तो सबसे पहली बा है जैसे आप यह खुद को फील करना रोज फील करना शुरू कर देंगे तो यह जो नेगेटिवीटी है आप से बाहर हो जाएगे और आप बिल्कुल फीट हो जाएगे यह बहुत बैसीक और बहुत सरल और बहुत ही जटिल तरीका है वह जटिल इसलिए क्योंकि इसको करना कहए देना मेरे बहुत आसान है पर आपको इसको समझाना और इस जटिलता को दुनाना बहुत कतिन इसलिए इस जतिन को अफसरल बनाए इसे करें अपने जीजी जीवन में अनुभव करें और जब भी कोई भी कोई भी आपका दोस्त मित्र इस चीज़ से जी रहाया उस ची कि ले महांगा हुआ